Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Assam T twenty challenger trophy की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Brahmaputra boys versus Kaziranga heroes के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं इस मैच की। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ वुमन टी ट्वेंटी चल रही है, यहाँ पर क्वालिफायर्स की मैचेस चल रही है, उसको कवर करेंगे, एशिया कप को कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर अजमन टी ट्वेंटी बहुत जल्द शुरू होने वाले है, उसको भी कवर करेंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे भी आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेंगी। तो जल्दी से telegram channel को आपको ज्वाइन कर लेना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच सुबह में नौ बजकर तीस मिनट पर अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। देखो यहाँ पर मतलब लगभग तो इक्वली सपोर्टेड है, लेकिन रन ठीक ठाक बनते हैं यहाँ पर 140 150 तो आराम से बन जाएंगे। आ, बाकी चेजिंग रिकॉर्ड में यहाँ पर लगभग चेजिंग करने वाली टीम को ज़्यादा एडवांटेज रहता है, तो टीम टॉस जीतकर पहले चेज करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर BRB की, जो कि तीन मैच खेली है, दो जीती और एक मैच हारी है। ओपनिंग में कौन है? जो लास्ट मैच के अंदर मोहम्मद कैफ ओपनिंग करवाई, जो कि पहली मैच की बात करूँ तो चौथे या पाँचवें नंबर पर बैटिंग के लिए आए थे। देखो वैसे प्लेयर ज़बरदस्त है यहाँ पर, लेकिन रेगुलरली ओपनिंग करेगा नहीं करेगा कंफर्म नहीं कह सकते, तो इसके लिए इनको लेके जाना थोड़ा सा रिस्की है, लेकिन इनके ऊपर आप लोग रिस्क ले सकते हो, ये आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड बन सकता है। पहली मैच के अंदर जैसे इन्होंने बत्तीस रन किए थे, वैसे काबिलियत रखते हैं रखते हैं यहाँ पर, कभी भी यहाँ पर बड़ी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। जीतू अली जो कि पिछली दोनों मैच के अंदर यहाँ पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उनतीस और बत्तीस जैसा स्कोर किया है, तो इनके ऊपर भी आप लोग भरोसा कर सकते हैं। I think मैं तो कहूँगा ऐसे इनको एज अ प्लेयर आप लोग ट्राई करेगा, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पर यहाँ पर तीन चार ओवर्स की गेंदबाजी भी करवा सकता है, जो कि इन्होंने पिछली टूर्नामेंट के अंदर रेगुलर ओवर्स करवाई भी थी और वहाँ पर इन्होंने रेगुलर विकेट्स भी निकाली थी, तो इसके लिए इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। बाकी परवेज मुशर्रफ आपको दिखेंगे, जो कि यहाँ पर बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से एडवांटेज दे रहे हैं। हालांकि लास्ट मैच की बात करूँ तो यहाँ पर आ, इन्होंने ओवर्स नहीं करवाया, लेकिन पहली मैच के अंदर जब ओवर्स करवाया था तब एक विकेट मिली थी, दूसरी मैच के अंदर विकेट तो नहीं मिली, पहली मैच के अंदर पैंसठ रन, दूसरी मैच के बाईस रन, तीसरी मैच के अंदर तेरह रन। तो बैटिंग से भी ठीक ठाक है, लेकिन फिर भी इनको एज अ प्लेयर हम लोग लेके जाएंगे, साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं आप लोग इनको। इनके अलावा ऐसे ईशान अहमद की बात करें, जो कि पहली दोनों मैच के अंदर थर्टी प्लस स्कोर करने के बाद लास्ट मैच के अंदर सिर्फ चार रन बना पाए। हालांकि ये भी यहाँ पर पिछले टूर्नामेंट के अंदर रेगुलर ओवर्स करवा रहे थे, लेकिन यहाँ पर वो ओवर्स नहीं करवा रहे। पहली दोनों मैच के अंदर थर्टी प्लस किए, दूसरी मैच के अंदर चार रन, ओवर्स करवाए नहीं। रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। इनके अलावा ऐसे बात करते हैं एरिक रॉय की। देखो एरिक रॉय का परफॉर्मेंस इतना तो कुछ खास नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर अड़तीस रन किए। और आज की बात करूँ तो आज की इस मैच के लिए आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में इनसे बेहतर चॉइस शायद ही मिलेगी, क्योंकि ये बंदा तो यहाँ पर टॉप में खेल लेता है। पहली दोनों मैच के अंदर भाई साहब ने तीसरे नंबर पर यानी कि वन डाउन बैटिंग की और लास्ट मैच के अंदर ये पाँचवें नंबर पर आए। लेकिन इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि आज की इस मैच के लिए दो या दो ही ऑप्शन है, तीन ही ऑप्शन है जहाँ पर एरिक रॉय सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो इस मैच के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंस रहेंगे एरिक रॉय। इनके अलावा ऐसे आयुष अग्रवाल ठीक ठाक रहेंगे, एक भी बैटिंग से थोड़े से नीचे खेलते हैं। हालांकि चॉइस तो ये भी बनेगी आपके लिए, लेकिन आयुष अग्रवाल जो है वो एरिक रॉय से भी नीचे खेलते हैं, तो इसके लिए यहाँ पर मैं एरिक रॉय को सजेस्ट करूँगा। बाकी रजाकुद्दीन अहमद हमारे लिए एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। डेफिनेटली एज अ प्लेयर तो लेके जाना ही, इसमें कोई शक नहीं है, कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। आकाश छेत्री की बात करूँ तो कंसिस्टेंट तो नहीं है, लेकिन पहली मैच के अंदर एक विकेट, फिर विकेट लेस और लास्ट मैच के अंदर एक बार फिर से यहाँ पर इन्होंने दो विकेट निकाली। तो भाई विकेट टेकिंग कैपेसिटी तो ठीक ठाक है, लेकिन कभी भी यहाँ पर इस ल-, इस लेवल का ये परफॉर्मेंस दे सकता है। और वैसे भी पब्लिक का भरोसा बहुत है यहाँ पर आकाश छेत्री के ऊपर, तो आप लोग इनको लेके जाएगा, सेफ रहेगा। इनके अलावा ऐसे चिंटू डेका, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाली। आगे ये खेलेंगे या नहीं खेलेंगे कंफर्म नहीं है, तो इसके लिए अगर खेलेंगे तो इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स वगैरह जो भी रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर नहीं खेले तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Mean Roy Dutta very important pick, definitely लेके जाना इनको। इनके अलावा ऐसे के महाजन वेरी इंपॉर्टेंट पिक और साथ में राहुल सिंह, इनको भी आप लोग लेके जा सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाली, हालांकि ये कंसिस्टेंट नहीं रहेगी, लेकिन विकेट वगैरह कभी भी एक दो या तीन, दो तीन विकेट निकाल सकते हैं राहुल सिंह। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करते हैं यहाँ पर रजाकुद्दीन अहमद के साथ यहाँ पर करण महाजन डेथ ओवर्स में यहाँ पर आकाश छेत्री के साथ रजाकुद्दीन अहमद डेथ में भी डालेंगे। और इनके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे। जो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करें हम लोग यहाँ पर के ए एच की, जो कि तीन मैच खेली है, दो मैच जीती, एक मैच हारी है। ओपनिंग में कौन है? तो ओपनिंग में है यहाँ पर रमीज रब्बानी के साथ यहाँ पर निहार नराह ने ओपनिंग करवाया। अभी देखो रमीज रब्बानी की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर इन्होंने बाईस रन किए। इनके अलावा ऐसे रमीज रब्बानी की बात करूँ तो पिछला टूर्नामेंट इनका कंसिस्टेंट तो नहीं रहा था, लेकिन इनके पास काबिलियत है। देखो ये चालीस पचास रन भी मारने की यहाँ पर क्षमता रखते हैं। इवन लास्ट टूर्नामेंट के अंदर तो सत्तर रन भी किए थे। ध्यान में रखिएगा, हो सके तो इनको बैटिंग सेक्शन से लेके जा सकते हैं। निहार नरा जो कि तीनों ही मैच के अंदर निहार ने लायक तो कोई भी परफॉर्मेंस नहीं किया, लेकिन टॉप में खेल रहा है, मतलब ओपनिंग करवा रहे हैं, तो ध्यान में रखिएगा, हो सके तो ले सके ले लीजिएगा, क्योंकि कभी भी यहाँ पर तीस चालीस रन की पारी ये खेल सकता है, ध्यान में रखिएगा इनको। इनके अलावा ऐसे निहार डेका दिखेंगे जो कि पहली दोनों मैच के अंदर forty two plus, forty two plus किए और लास्ट मैच के अंदर जीरो रन बना पाए। देखो इसमें भी एक दिक्कत है कि पहली दोनों मैच के अंदर हमारी टीम का हिस्सा नहीं थे यहाँ पर निहार डेका, जहाँ पर इन्होंने फोर्टी प्लस की पारी खेली, लास्ट मैच के अंदर हमने जैसे ही लिया इनको वो जीरो पे आउट हो गए। तो, तो भी मैं ऐसे आगे इनको लेके जाऊंगा, भले वो जितने भी रन बना पाए, लेकिन आगे इस मैच के लिए हमारे पास इनसे बेहतर चॉइस है नहीं बैटिंग सेक्शन से, इसके लिए हम लोग इनको लेके जाएंगे। जैसे सुजन ब्रह्मा की बात करूँ तो इनके बारे में मैंने आपको कई बार वीडियो के अंदर बताया हुआ है कि पिछली बार ये जब खेल रहे थे तब ओपनिंग वगैरह करवा रहे थे और वहाँ पर इनका परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो बाईस, पचास, चौबीस और इकतालीस, और यहाँ पर देख सकते हो आप लोग यहाँ पर छः, हैशटैग और लास्ट मैच के अंदर बाईस रन, मतलब एक मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, एक मैच के अंदर छः रन किए, एक मैच के अंदर बाईस रन किए। यहाँ पर मैंने साहिल जैन को हटाया नहीं है क्योंकि पिछली बार वो चार चौथे नंबर पर खेले थे, लास्ट मैच वो खेले नहीं, तो अगर खेलेंगे तो ये चौथे नंबर पर ही खेलेंगे, इसके लिए मैंने इनको रखा है। अगर खेलेंगे तो इनकी इंपॉर्टेंट आएंगे। बाईस और बयालीस अभी तक दो मैच के अंदर परफॉर्मेंस दे चुके हैं। इनके अलावा से रोशन टोपनो एक अच्छा विकेट विकेट कीपिंग सेक्शन से चॉइस है आपके लिए, ये तीसरी ऑप्शन है। आयुष अग्रवाल है, एरिक रॉय है और यहाँ पर रोशन टोपनो, तीन ऑप्शन है, तीनों में से किसी एक ही विकेट कीपर को हमें लेना है, तो इनके बारे में अभी के लिए बाद में बात करते हैं। Akash Sen Gupta very important pick रहेंगे एज ए प्लेयर, हालांकि परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है लेकिन मुझे इस प्लेयर के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा है। पिछली बार इनके नाम का कहर आया था यहाँ पर, तो इस मैच के इस टूर्नामेंट के अंदर भी थोड़ी बहुत तो आशा रहेगी इनसे। कैप्टन वाइस कैप्टन सजेसेबल है, जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। भार्गव दत्ता जो कि लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, ओके ओके रहेंगे। अभी बात करते हैं यहाँ पर भार्गव लेहकर जो कि पहले दोनों मैच के अंदर तीन तीन विकेट निकाले, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाला। अभी देखो लास्ट मैच की बात करूँ तो लास्ट मैच के अंदर ये सब्सटीट्यूट लिस्ट में थे, हालांकि वो लाइनअप में नहीं थे, सब्सटीट्यूट में थे। तो आगे तो अगर लाइनअप में रहेंगे तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि करीब पचास परसेंट से भी ज़्यादा लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे हैं, तो आपके लिए सेफ चॉइस रहेंगी। दिवाकर जोहरी हैं, इनके साथ यहाँ पर अरूप दास है। अरूप दास भी पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट ले रहे, लेकिन भरोसा कर सकते हैं। इनके अलावा से अबीर चक्रवर्ती है, वेरी इंपॉर्टेंट पिक, डेफिनेटली लेके जाना है। Deepak Gohin very important pick, इनको भी बिल्कुल मिस नहीं करना है। इनके अलावा से स्टार्टिंग ओवर्स में यहाँ पर अरूप दास के साथ दीपक जोहरी और डेथ ओवर्स में यहाँ पर अरूप दास के साथ दीपक जोहरी डेथ में भी डालेंगे। और इनके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे आपको, तो जल्दी से टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है अभी के लिए। देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकते हैं, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग कैसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने जैसे आपको बताया तीन ऑप्शन है, जिसमें से आयुष अग्रवाल तो वैसे भी यहाँ पर सब्सटीट्यूट प्लेयर के लिस्ट में आए थे, तो हमारे पास अभी दो ही ऑप्शंस बचते हैं, एरिक रॉय और रोशन टोपनो। दोनों ही अच्छे प्लेयर है, लेकिन टॉप में यहाँ पर एरिक रॉय खेल रहे हैं। हालांकि रोशन टोपनो कई बार यहाँ पर ओपनिंग करवा चुके हैं अपनी टीम के लिए। इस टूर्नामेंट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आगे की बात कर रहा हूँ। कई बार यहाँ पर रेगुलर ओपनर बल्लेबाजी करते हैं, तो कभी भी ओपनिंग में आ जाए तो आपको हैरान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये ओपनिंग में खेलता है। तो इसको लेना हो तो इसको लीजिएगा। बाकी बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर एन डेका रहेंगे हमारी टीम के अंदर। बाकी तो देखो अदर एप्लीकेशन में खेलेंगे तो यहाँ पर मैं मोहम्मद कैफ को सजेस्ट करूँगा और रमेश रईस रब्बानी, इन दोनों प्लेयर को मैं सजेस्ट करूँगा, ये दोनों सेफ रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर रजाकुद्दीन अहमद है, यहाँ पर ए शैन गुप्ता है, बी लेहकर जो कि लास्ट मैच के अंदर सब्सटीट्यूट में खेले थे, लेकिन इस मैच के लिए लाइनअप में रहेंगे। इनके साथ यहाँ पर परवेज मुशर्रफ को हमने लिया है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर मीन रॉय दत्ता है, इनके अलावा ऐसे अरूप दास है, दीपक गोहेन है, इनके अलावा ऐसे अबीर चक्रवर्ती और राहुल सिंह हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। यहाँ से आप लोग जोहर को भी ट्राई कर सकते हैं, महाजन को ट्राई कर सकते हैं, दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। तीसरा यहाँ पर आकाश छेत्री भी है। तो ऑप्शन है बहुत सारे और आप लोग अरूप दास की जगह पर I think यहाँ पर के महाजन जो कि यहाँ पर विकेट वगैरह निकाल रहे हैं तो ये सेफ रहेंगे। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हमारे रहेंगे रजाकुद्दीन अहमद, वाइस कैप्टन रहेंगे यहाँ पर बी लेकर। अभी आप लोग अगर सेफ जाना चाहते हैं तो मैंने आपको जैसे कि वीडियो में बताया था कि पब्लिक चॉइस यहाँ पर बी लेकर है, फिफ्टी फिफ्टी नाइन परसेंट है लोगों के कप्तान है। तो आप लोग अगर सेफ जा रहे हैं तो इनको कैप्टन कर देना। वाइस कैप्टन की बात करूँ तो यहाँ पर रजाकुद्दीन अहमद रहेंगे। फिर बाकी टीम को जिस तरह से रहेंगे इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे तो फाइनल टीम टेलीग्राम में दी जाएगी आपको। तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।